पानी पत टोल प्लाजा पर पहुँचे किसान नेता राकेश टिकेट ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों से कोई अपील नहीं की है बलकि उन्होंने तो आंदोलन को परजी भी बताया है जो कि बहुत गलत है वही किसान नेता टिकेट ने दीप संदू की गिरफतारी को उचित बताया है आपको बता दे कि कुरुक्षेत्र जिले की पहवा तहसील में किसान महापंचायत को संबोधित करने जाते हुए किसान नेता राकेश टिकेट कुछ देर के लिए पानी पर टोल प्लाजा पर किसानों के बीच रुके राकेश टिकेट ने कहा कि देश के प्रधान मंत्री को आंदोलन के बारे में ऐसा नहीं कहना चाहिए था टिकेट ने कहा कि अगर आंदोलन पर जीवी है तो देश को आजाद करवाने वाले महत्मा गांधी शहीद भगत सिंग भी पर जीवी थे क्या टिकेट ने कहा कि प्रधान मंतरी मोदी ने आंदोलन कारियों का अपमान किय तिकेट ने दीप संदु की ग्रफतारी को उचित बताया पानीपत के किसान टिकेट तो रोकने की कोशिश कर रहे थे लेकिन जादा समय ने होने के कारण टिकेट वहां से जल्दी ही निकल गए और किसानों ने कहा कि दोबारा आप लोगों के पास आउंगा पानीपस से समादाता प्रभीन भार्दवाज की रिपोर्ट अज आप मातमा गानीव हो थी क्या सरदार भगत सिंग परजीवी थी यह देश के आंदोरन कारियों का आप मान तो नहीं करना चीए प्रदान मंतरी दोबार एक आजाता है कि है जहां किसान अभी तक साथ के दे चुके हैं बावजुद उसके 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 कोई बयान नहीं है और यह कहा जाता कि आंदोरन को परजी भी बताए आप परजी राकेशी बोलते का रूरी की आप मान तो सब्सक्राइब आप मारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें थोज़ बैंक्वट्स लाय हैं निकरिड़ बारिच पैलिस राज गाराना आप पार बाकेश्टेर आपर एंदोर जोति गार्डन आप बोल्ड लौब इसेसे इसे अब्सक्राइब करेंग हैर पर दे क्वेडिय खिडिय बांदे लॉस्ट फिट रम्गर जही बांदे